हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ के हिंदी प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है अभिनव कुमार बोहरे भाई और मैं आपके समक्ष लेकर प्रस्तुत हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चर्चा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन। डिस्कशन किस बारे में है तो शायद आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि हम बात करने वाले हैं जुलाई के महीने की एग्जैक्टली इंपॉर्टेंस क्या है एक आईएएस अभ्यर्थी के लिए, और ये जुलाई का महीना अर्थात साल का ये सातवां महीना क्यों कहा जाता है कि एक क्रूशियल टाइम है अगर आप अगले वर्ष के लिए UPSC की तैयारी कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपकी तैयारी क्रिस्टल क्लियर और रॉक सॉलिड रहे, तो यह माह खासा आपके लिए क्रांतिकारी हो सकता है। मैं इस चर्चा को स्टार्ट करूं उसके पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। आप इस चैनल को देख रहे हैं, इसका अर्थ यह है कि आप कहीं ना कहीं इस इंस्टीट्यूट, इस पूरी ही सीरीज को फॉलो करते हुए आ रहे हैं। आप, मैं मानकर चलता हूं कि आपने इस चैनल में उपलब्ध बहुत सारे कंटेंट को जरूर कंज्यूम करा होगा, जरूर उसे यूज करा होगा अपने बेटरमेंट के लिए। लेकिन यहां पर एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि StudyIQ के जो प्रीमियम P2I batches हैं, इन बैचेस में एक तो भाई सेल के तहत सिग्निफिकेंट आपको डिस्काउंट देखने को मिलेगा StudyIQ के P2I अर्थात प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की तैयारी कराने वाले स्पेशल प्रतिज्ञा बैचेस में। और ये बैचेस टेक्निकली फ्री हैं उन अभ्यर्थियों के लिए जो सीरियसली तैयारी करते हैं। अब कैसे फ्री हैं मैं आगे आपसे चर्चा करने वाला हूं। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये जो बैचेस हैं ये हिंदी माध्यम में पॉलिटी सब्जेक्ट से स्टार्ट हो रहे हैं। और यहां ध्यान दीजिए, ये जो पॉलिटी सब्जेक्ट है ये खुद डील करने वाले हैं अमृतसर, अर्थात अगर आप अमृतसर के साथ पढ़ना चाहते हैं पॉलिटी तो ये बैच आपके लिए खासा इंपॉर्टेंट है। अब ये प्रतिज्ञा बैचेस कैसे आपके लिए एक बहुत क्रूशियल रोल प्ले करने वाले हैं, हम इसके बारे में भी चर्चा करेंगे और जुलाई माह के इस इंपॉर्टेंस के बारे में भी चर्चा करेंगे। आइए, सबसे पहले तो मैं मानकर चलता हूं कि आप सभी अगर तैयारी कर रहे हैं तो आप सब अब UPSC के 2025 को फोकस्ड होकर टारगेट कर रहे होंगे। अब जरा इस बात को देखिए, अगर कोई अभ्यर्थी यहां से तैयारी करना चाहता है, अर्थात अभी अभी उसने पढ़ना स्टार्ट करा है, तो देखिए ये वो अंतिम समय है जब आप UPSC की तैयारी को फुल फ्लेज मैनर में, फुल फ्लेज का अर्थ क्या है जरा इस चीज को समझिएगा। मैं मानकर चलता हूं कि आपने थोड़ा बहुत सब्जेक्ट के बारे में अंडरस्टैंडिंग, इसकी डेप्थ और इसकी गहराई के बारे में जाना होगा। अब यहां ध्यान से देखिए, जुलाई का जो महीना है, जुलाई माह है, यहां से अगले साल के प्री में लगभग कितना समय है, अगर आप नोटिस करेंगे तो नियर अबाउट 10 से 11 महीने का समय शेष है। यानी कि टेक्निकली मैं कहूं तो यहां से आपकी तैयारी पूरी तरह से UPSC के लिए, अर्थात अगर आप चाहते हैं कि आपका प्री भी तैयार हो, प्लस आपका मेंस भी तैयार हो और साथ ही आप पढ़ते हुए टेस्ट सीरीज को भी यूज कर पाएं। तो ये सारी ही चीजें तब आपके लिए पॉसिबल होंगी जब आप तैयारी करेंगे इंस्टीट्यूशनली। अदरवाइज ये जो 10 माह है, 10 से 11 माह है आपके पास, जो इन महीनों में आप अपना सिलेबस पूरा नहीं कर पाएंगे, यानी कि आपको इंस्टीट्यूशनली इस समय तैयारी करने की जरूरत पड़ेगी। अब इस चीज को और भी डिटेल में थोड़ा अगर मैं समझाने का प्रयास करूं तो आप इस बात को नोटिस करें कि मान लेते हैं कि आप इस ड्यूरेशन में इस जर्नी का पार्ट हैं, फिर आपके दिमाग में एक प्रश्न आएगा कि मैंने स्टार्टिंग में आपसे क्यों कहा कि ये बैचेस टेक्निकली फ्री हैं। अब जरा इस बात को देखिए, अगर मैं आपसे कहूं कि आपका प्री क्वालिफाई होने पर UPSC का जो प्री है ये क्वालिफाई होने पर आपने जो भी यहां फी दी है, अभी यहां ध्यान से देखिए, ये फी है 24,999 after the date of thirty first of July, 31 जुलाई से पहले अगर आप ज्वाइन करते हैं तभी आपको ये कॉस्ट देखने को मिलेगी, अन्यथा की स्थिति में ये कॉस्ट आपको बढ़ी हुई दिखाई देगी। एक बात और, अब जैसे ही आप इसको इस कॉस्ट पे बाय करने जाएंगे या ज्वाइन करने जाएंगे तब के समय आपको यूज करना है एके लाइव कोड का, अर्थात इस कोड को यूज करने के बाद ही जो कॉस्ट मैंने आपको बताई वो शो होगी। अब जरा इधर वापस आइए, ध्यान दीजिए, जो UPSC का प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन है इस समय आपको जैसे ही क्लियर दिखाई देता है, अर्थात प्री आपका जैसे ही क्लियर होता है, याद रखिए आपकी सारी फी जो है वो रिटर्न कर दी जाएगी, आपको वापस कर दी जाएगी। लेकिन अब आपके दिमाग में एक प्रश्न आएगा कि भाई UPSC के प्री में अगर मैं कहूं तो कौन-कौन सी चीजें हैं जो क्रूशियल रोल प्ले करती हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है रिगरस रिवीजन, अर्थात टॉपिक्स को ना केवल एक बार समझना, बार-बार उन्हें समझना, बार-बार उसे रिवाइज करना, कंसेप्चुलाइज करना। अर्थात प्री सबसे कठिन टास्क होगा UPSC का, ना कि इतना सरल कि भाई हर एक स्टूडेंट उसे क्वालिफाई कर जाए और उनकी फी रिटर्न हो जाए। तो यहां ध्यान से देखिए, ये एक अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए। कैसे, तो इस बात को समझिएगा। आपका प्री क्वालिफाई हो, इसके चांसेस इंक्रीज हो, इसके लिए सबसे जरूरी होता है रिवीजन, और वो भी कंसेप्चुअल मैनर में रिवीजन। और ये कंसेप्चुअल मैनर में रिवीजन आपका बेसिकली होगा एसआईपी प्रोग्राम में। अर्थात यहां ध्यान से देखिए, जब आपने कोर्स को ज्वाइन करा, कोर्स को ज्वाइन करने के बाद आपके प्री प्लस मेंस इस पूरे का सिलेबस कवर करा दिया जाएगा। लेकिन जिस समय आपका प्री आपके बिल्कुल करीब होगा, उस समय प्री स्पेशल टॉपिक्स को, जो टॉपिक्स UPSC के प्री एग्जामिनेशन में स्पेशली पूछे जाते हैं, उन टॉपिक्स को दोबारा आपको पढ़ाया जाएगा। जैसे आपके UPSC में प्री में आपको मैपिंग के प्रश्न दिखाई देते हैं, आपको स्कीम अर्थात योजनाओं के प्रश्न दिखाई देते हैं। इसी तरीके से ऐसे एन नंबर ऑफ टॉपिक्स हैं। इसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, ये सारे ही सब्जेक्ट आपको दोबारा पढ़ाए जाएंगे और इस समय ये सब्जेक्ट आपको प्री स्पेसिफिक दोबारा पढ़ाए जाएंगे। इससे आपके प्री को क्वालिफाई करने के बच्चे चांसेस बढ़ जाते हैं। अब आपने प्री को क्लियर करने के लिए एक क्रैश कोर्स जो है वो दोबारा खरीदने की आवश्यकता नहीं होगी। इसी तरीके से इस पूरी ही जर्नी में आपको प्रोवाइड करी जाएगी डेली मेंस आंसर प्रैक्टिस, अर्थात डेली आपको मेंस का एक प्रश्न दिया जाएगा जिसका आंसर आप लिखेंगे और टीम आपको डेली चेक कर कर उससे जो है रिवर्ट करा करेगी। इसी तरीके से आपको डेली एमसीक्यू दिए जाएंगे, वीकली टेस्ट होगा और साथ ही आपको फुल लेंथ टेस्ट ये भी प्रोवाइड करे जाएंगे। अब इतनी सारी चीजें जब आपके पास होंगी, अलोंग विथ मैं यहां इंडिकेट कर दूं, आपको प्रोवाइड करा जाएगा 18 किताबों का सेट, 18 बुक्स का आपको एक सेट भी प्रोवाइड करा जाएगा। इस सेट के साथ आपके लिए ये पूरी जर्नी और भी ज्यादा आसान हो जाएगी। अब सोचकर देखिए कि इन सब के साथ आप आसानी से प्री क्वालिफाई कर सकते हैं। और जैसे ही प्री क्वालिफाई होगा, पहली चीज तो प्री क्वालिफाई होते ही आपकी सारी फी तो आपको रिटर्न कर ही दी जाएगी, लेकिन आपके प्री क्वालिफाई होने के बाद आपको आपके मेंस के लिए StudyIQ अपने प्रीमाइसेस में दिल्ली बुलाएगा और दिल्ली में बुलाने पर आपसे किसी भी प्रकार की कोई फी, कोई चार्जेस नहीं लिए जाएंगे और इवन आपका सारा खर्च अर्थात आपका रहना, आपका लॉन्ड्री से लेकर हर एक चीज StudyIQ प्रोवाइड करेगा। अर्थात आपके लिए ये बैचेस ना केवल टेक्निकली फ्री हैं, इवन ये बैचेस आपके लिए एक मौका भी हैं हमारे पास दिल्ली में आकर तैयारी करने का। देखिए, प्री क्वालिफाई हो जाए तब आपके लिए सुविधाएं हैं, पर क्या प्री क्वालिफाई नहीं होने पर आपको मेंस की सुविधा नहीं दी जाएगी, मेंस के टॉपिक नहीं पढ़ाए जाएंगे? तो ऐसा नहीं है। आपका पूरा सिलेबस प्री क्वालिफाई हो या ना हो, StudyIQ इन लाइव क्लासेस के माध्यम से आपको पूरा प्रोवाइड कर चुका होगा। अब इस बात को समझिए कि जुलाई माह इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि ये वो अंतिम समय है जब आप बेसिक से तैयारी स्टार्ट करके एडवांस लेवल तक, इवन आपके मेंस के सारे टॉपिक्स को अभी से तैयारी शुरू करने पर ही कवर कर पाएंगे। अदरवाइज एक बार ये समय निकल जाए, इसके पश्चात आने पर आपको जो है वो ऑप्शंस तो मिलेंगे, लेकिन क्वालिटी मैनर में आप 25 की तैयारी कर नहीं पाएंगे। अर्थात अगर आपको 25 टारगेट करना है, चाहते हैं कि 2025 का UPSC का प्री, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ आप क्वालिफाई करें, तो डियर ये सभी चीजें आपके लिए जरूरी हैं। यहां मैं नटशेल अगर करूं तो ध्यान दीजिएगा, आपको StudyIQ के इन बैचेस में क्या-क्या मिलने वाला है। सबसे पहले आपको इसमें एसआईपी के फॉर्म में, सक्सेस इन प्रीलिम्स के फॉर्म में आपको प्री का क्रैश कोर्स मिलेगा। साथ ही आपको डेली 3 आवर की लाइव क्लासेस मिलेंगी। साथ ही आपको इन बैचेस में मैं स्पष्ट कर दूं, मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम, इसका फायदा मिलेगा, अर्थात आवासीय सुविधा, वो भी निःशुल्क, पूरी तरह से फ्री। इसके अलावा आपको one to one mentorship, one to one mentorship मिलेगी। और याद रखिए, इस पूरी ही जर्नी में जैसा मैंने आपको बताया भाई, 18 किताबों का सेट, 18 आपको बुक्स मिलेंगी। साथ ही आपको इस पूरी जर्नी में UPSC के प्री प्लस मेंस इसकी टेस्ट सीरीज मिलेगी, और ये फुल लेंथ टेस्ट के साथ साथ सेक्शनल टेस्ट भी होंगे। अब ये सारी सुविधाएं डियर आपका वेट कर रही हैं। याद रखिए कि आपका सिलेक्शन आपके निर्णय पर निर्भर करता है, और अगर आपने सही समय पर सही निर्णय लिया तो डेफिनेटली ये गेम चेंजिंग होता है, लाइफ चेंजिंग होता है। मैं मानकर चलता हूं कि ये डिस्कशन आपको ये रियलाइज कराने के लिए पर्याप्त है कि यहां अर्थात जुलाई माह में अगर आप तैयारी को बेसिक से भी स्टार्ट करना चाहते हैं तो बेसिक से लेकर एडवांस तक आप कंप्लीट इसे कर पाएंगे। अगर अभी भी आपने देर करी तो डियर कहीं 24 से 25 आपका टारगेट 25 से 26 शिफ्ट ना करना पड़े। मैं उम्मीद करता हूं कि इस बात की गंभीरता को आप समझ पाए होंगे, और यह भी उम्मीद करता हूं कि इंस्टीट्यूशनली तैयारी करने का फायदा भी आप अंडरस्टैंड कर पाए हैं। मानकर चलता हूं कि आने वाले समय में मैं आप सभी सीरियस ias aspirant को इन बैचेस में देखने वाला हूं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.